हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का हमारे इस नए video में स्वागत है। दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र है तो आप अपने क्रोम ब्राउज़र से कुछ ना कुछ ब्राउजिंग करते ही रहते होगे। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आप अपने क्रोम ब्राउज़र में कुछ सेटिंग कर कर अपना डेटा के साथ साथ battery भी बचा सकते हो। जो आपका battery एक दिन में हंड्रेड परसेंट चार्ज करते हो तो आधा दिन चलता है, वो battery आपका तीन से चार दिन चलने वाला है क्रोम ब्राउज़र के अंदर सेटिंग कर कर। अब आप में से कहोगे कि क्रोम ब्राउजर में क्या ऐसा सेटिंग है जिससे कि हमारा battery भी बचेगा, सब्र रखिए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं video को स्टार्ट। मेरा नाम सत्यम और आप देख रहे हैं technical expert Baba YouTube channel. तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। और क्रोम ब्राउज़र को जैसे ही आप ओपन करोगे, यहाँ पर आपको ऊपर में थ्री डॉट्स का ऑप्शन मिलेगा। थ्री डॉट्स पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको जो सेटिंग बताया जा रहा है वो फर्स्ट सेटिंग बताया जा रहा है, तो उसके लिए यहाँ पर आपको क्या करना है, सेटिंग्स पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही आप सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी, आपको सिंपल आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पर सेकेंड नंबर पर एक छोटा सा ऑप्शन मिलता है जो कि इसका बहुत बड़ा काम है, वो है यहाँ पर safe browsing. Okay, safe browsing पर आपको क्लिक कर देना है। और ये आपका जो बाय डिफॉल्ट सेट रहता है वो रहता है स्टैंडर्ड प्रोटेक्शन पर। ओके, लेकिन यहाँ पर एक नया सेटिंग जुड़ चुका है क्रोम ब्राउजर में, वो है यहाँ पर इनहेंस्ड प्रोटेक्शन। ओके, तो सिंपल आपको इस पर टिक कर देना है। इससे क्या होगा कि आपका जो ब्राउजिंग आप करोगे वो तो आपका प्रोटेक्ट रहेगा ही, साथ में यहाँ पर आपका जो ब्राउजिंग है वो काफ़ी ज़्यादा स्पीड होगा। इसके साथ साथ आपका जो battery है वो काफ़ी ज़्यादा बचेगा और एरा वगैरह जो साइट पर क्रोम ब्राउज़र है वो नहीं भेजेगा आपको। तो ये हो गया आपका बिल्कुल सेफ ब्राउजिंग। ओके, अब जो दोस्तों सेकेंड सेटिंग है उसके लिए सिंपल इसे बैक कर देते हैं। बैक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपको ये जो आप सेटिंग देख रहे हो always use secure connection. Okay, इसे ऑन करने से पहले सबसे पहले जान लेते हैं कि इसका काम क्या है। इसका दोस्तों क्या काम है कि आपको जो क्रोम ब्राउज़र है वो कोई ऐसा साइट पर नहीं भेजेगा जो कि कुछ मतलब इनलीगल हो या फिर आपका डेटा चोरी करे या फिर आपके साथ कुछ मिसबिहेव करे, तो ये सारे साइट पर जो क्रोम ब्राउज़र है वो नहीं भेजेगा। तो इसके लिए यहाँ पर आपको क्या करना है, इसे ऑन कर देना है। ये क्या हो गया, H double T P S जो ब्राउजिंग ब्राउज़र रहेगा, जो साइट रहेगा, उसी को सिर्फ ओपन करवाएगा और कोई H double T P site को ओपन नहीं करवाएगा। ओके, तो ये हो गया बहुत ही सेफ और प्रोटेक्ट आपका ब्राउजिंग। ओके, इससे battery भी काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस होता है, मतलब बचता है, इन्हेंस नहीं बचता है। अब उसके बाद जो थर्ड जो सेटिंग है दोस्तों वो आपको बता देता हूँ, बहुत ही कमाल की सेटिंग है थर्ड सेटिंग। उसी के नीचे दोस्तों आप देखेंगे, थोड़ा सा यहाँ पर नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है do not track. Simple आपको इसे ऑन कर लेना है। अब इसे यहाँ पर ऑन कर देंगे। ओके, इसे ऑन करने से क्या है कि आप क्रोम ब्राउज़र को बोल रहे हो कि आप कुछ भी अपने ब्राउजिंग करो, कुछ भी आप क्रोम ब्राउज़र पे सर्च करो, लेकिन आपको क्रोम ब्राउज़र आपको ट्रैक ना करे कि आपने क्या ओपन किया, आप कौन से साइट ओपन कर रहे हो। तो ये चीज़ आप इसे ऑन कर कर क्रोम ब्राउज़र को आप बता दिए कि आप मुझे ट्रैक मत करो, मैं क्या ब्राउजिंग कर रहा हूँ अपने क्रोम ब्राउज़र पर। ओके, तो ये हो गया बहुत ही कमाल की सेटिंग और इसे मैं फिल, आ, मतलब हमेशा ऑन रखता हूँ, ये ऑफ रहता है, लेकिन आपको इसे मैनुअली खुद से ऑन करना पड़ता है, तो इसे आप ऑन करके ही रखिएगा। तो अब चलिए हम जानते हैं नेक्स्ट सेटिंग के बारे में। उसके लिए सिंपल हम इसे बैक करते हैं। बैक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है safety check. Okay, safety check पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप सेफ्टी चेक पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलता है, updates, password, safe browsing. Okay, यहाँ पर चेक नाउ पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही आप चेक नाउ पर क्लिक करोगे, अगर ये टिक हो गया, ये जो एरो देख रहे हो ये वाला अगर टिक हो गया तो समझ लो कि आपका जो अपडेट्स है वो गूगल जो क्रोम ब्राउजर है वो अपडेट है, अप टू डेट है पूरी अच्छी तरह से। पासवर्ड जो है वो आ, बिल्कुल सेफ है, आपका जो भी पासवर्ड रहता है क्रोम ब्राउज़र में, कुछ भी आप फेसबुक ओपन करते हो या फिर यूपीआई वगैरह ओपन करते हो तो वो बिल्कुल आपका पासवर्ड वगैरह यूपीआई वगैरह बिल्कुल सेफ है। अब उसके बाद यहाँ पर है सेफ ब्राउजिंग, यानी कि आप जो भी ब्राउज करते हो अपने क्रोम ब्राउज़र में वो भी बिल्कुल सेफ है, बिल्कुल सेफ ब्राउजिंग आप करते हो अपने क्रोम ब्राउज़र में। तो इसे आप आ, एक सप्ताह पर, दो सप्ताह पर हमेशा चेक किया कीजिए, क्योंकि आप अपने फ़ोन से यूपीआई पेमेंट वगैरह भी करते हो, पैसा भेज लेन देन जो वो करते रहते हो, तो इसे आपको करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि मेन चीज़ जो हमारे फ़ोन में होता है वो क्रोम ब्राउज़र होता है। अगर यहाँ से कुछ भी दिक्कत हुआ तो पूरा फ़ोन में दिक्कत हो सकता है। अब चलिए मैं आपको नेक्स्ट जो सेटिंग है वो मैं आपको बताता हूँ वो कौन सा सेटिंग है। उसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको इसी के नीचे जस्ट यहाँ पर आपको मिलता है नोटिफिकेशंस। ओके, नोटिफिकेशंस पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे कि आपने कभी केयर किया होगा कि अगर आप क्रोम ब्राउजर पर कुछ भी सर्च किए, कुछ भी ओपन किए, ओके, सर्च कोई भी साइट पर गए, तो मतलब नेक्स्ट टाइम से उस वेबसाइट का, उस चीज का आपके पास क्रोम ब्राउजर पर नोटिफिकेशन आने लगता है, जो कि मेरे को लगता है कि उसका कोई काम ही नहीं है। मतलब आप जैसी internet अपना चालू करेंगे वैसे ही धड़ाधड़ धड़ाधड़ क्रोम ब्राउज़र का जो है नोटिफिकेशन आना शुरू हो जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप चाहते हो कि क्रोम ब्राउज़र पर आप कुछ भी सर्च करो, कुछ भी आप ओपन करो, लेकिन आपके पास उसका नोटिफिकेशन ना आए, इससे क्या होगा, आपका जो डेटा है वो बचेगा, क्योंकि नोटिफिकेशन आने में थोड़ा बहुत तो डेटा खा, खाता ही है, battery है वो आपका बचेगा। ओके, जैसे कि रिंगटोन प्ले, ये सब जो है वो बहुत ज़्यादा मतलब battery खाता है इस इस चीज़ से। तो इसे आपको दोस्तों मैं कहूँगा कि इसे आप यहाँ से ऑफ कर दीजिए। नेक्स्ट टाइम आप क्रोम ब्राउज़र पर कुछ भी सर्च करो, उसका जो नोटिफिकेशन है वो अंदर ही अंदर रह जाएगा, ना कि आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल में शो होगा, नोटिफिकेशन पैनल में शो नहीं होगा। ओके, अब जो नेक्स्ट सेटिंग है वो बहुत ही कमाल की सेटिंग है और इससे दोस्तों आपका 50%, 50 यानी कि 50% battery बचने वाला है। वो क्या है, यहाँ पर देखिए, ज़्यादातर मैंने देखा है लोग जो है क्रोम ब्राउज़र को लाइट मोड में ही कर कर यूज करते हैं, तो इससे क्या होता है कि battery काफ़ी ज़्यादा कंज्यूम होता है, बहुत ज़्यादा कंज्यूम होता है क्रोम ब्राउज़र से, क्योंकि internet भी चलता है, ऊपर से ये वाइट लाइटिंग, तो इससे काफ़ी ज़्यादा जो battery है वो कंज्यूम होता है। तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है डार्क, इसे आप यहाँ से डार्क कर कर अपने क्रोम ब्राउज़र को यूज़ कीजिए। ओके, इससे क्या होगा, आपका battery बहुत हद तक बचना शुरू हो जाएगा, आपका battery लगभग 50% इस चीज़ से बचने वाला है। अब दोस्तों मैं आपको जो आगे बताने वाला हूं क्रोम ब्राउजर का लास्ट सेटिंग, इसे जानकर आप सच में हक्के बक्के रह जाओगे और कहोगे कि काश इसके बारे में मुझे पहले से पता होना चाहिए था। लेकिन दोस्तों कोई देर नहीं है, मैं आपको बताता हूं कोई देर नहीं हुआ है, आपको बताता हूं आपको क्या करना है। इसी के अंदर आपको सबसे नीचे मिलता है साइट सेटिंग का एक ऑप्शन मिलता है, साइट सेटिंग पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आप देखेंगे cookies, location, camera, microphone, motion sensor, इसे आपका जो ये है क्या है कि आपने किस किस साइट को क्या क्या परमिशन दिया है। अगर आप कोई भी साइट क्रोम ब्राउजर में ओपन करते हो तो आप उस साइट को किस चीज़ का परमिशन दिए हैं। ओके, जैसे कि यहाँ पर देखिए साउंड क्या है, यहाँ पर देखिए साउंड का परमिशन किसी भी एप्लीकेशन को नहीं दिया है हमने। ओके, किसी भी साइट को, सॉरी किसी भी साइट को हमने नहीं दिया है। माइक्रोफोन की बात करें, यहाँ पर जो माइक्रोफोन होता है जिससे कि हम जो बात करते हैं तो जहाँ से आवाज़ जाता है वो माइक्रोफोन हो गया, तो उसको सिर्फ परमिशन मिला है गूगल का। Okay, W W dot Google dot com को परमिशन मिला है। लेकिन अगर आप चाहते हो कि मैं इससे भी सेफ महसूस नहीं करता हूँ तो आप इसे यहाँ से ब्लॉक कर सकते हो। यहाँ पर देखिए ब्लॉक या फिर रिमूव यहाँ से कर सकते हो। ओके, कोई भी साइट, ये तो साइट मतलब मतलब कोई दिक्कत नहीं है, गूगल का है। तो अगर कोई ऐसा साइट आपको दिखता है जिसको आपने दिया है कैमरा का परमिशन, माइक्रोफोन का परमिशन, जो कि वो साइट आ, कोई दूसरा साइट है, कुछ ऐसा साइट है जो कि ट्रस्टेड नहीं है, तो आप उन साइट से अपना जो परमिशन है उसे आप रिमूव कर सकते हो या फिर ब्लॉक कर सकते हो। ओके, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे आप करते रहना और देखते रहना कि क्या क्या आपने परमिशन दिया है कौन कौन साइट को, नहीं तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है। अगर कैमरा का परमिशन दिए हैं तो कोई ऐसा अनट्रस्टेड साइट रहता है वो आप क्या कर रहे हो, आपके कैमरे से मतलब नज़र रख रहता है या फिर माइक्रोफोन से आप क्या बात करो, ये सब जो है वो सुनते रहता है। तो ये सब चीज़ जो है वो आपको देखते रहना है। ओके, तो यही था कुछ सेटिंग जो कि आप अपने क्रोम ब्राउज़र में कर कर अपना डेटा, साथ में अपना battery, साथ में आप सेफ ब्राउजिंग भी कर सकते हो अपने क्रोम ब्राउज़र से। तो उम्मीद करता हूं आपको ये सारा सेटिंग काफ़ी अच्छा लगा होगा और आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा कि मैं आपको बताना क्या चाहता हूं। दोस्तों अगर आपको video अच्छा लगा सो प्लीज video को एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन दबाकर ऑल पे सेट कर लीजिएगा और हाँ, कमेंट सेक्शन में आकर अपना ओपिनियन या फिर अपना नाम भी आप लिख सकते हो ताकि मुझे पता चल सके कि आपने हमारे वीडियोस को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब किया है।